आज बनाते हैं प्रोटीन से भरे दाल और पालक से बहुत ही बढ़िया रेसिपी। साथ ही में मैं कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स शेयर करूंगी ताकि आप ये रेसिपी परफेक्ट बना सको। रेस्टोरेंट स्टाइल प्लेटिंग करना भी सीखे इस वीडियो में। तो चलिए देर नहीं करते हैं, let's start. Hello friends and welcome back to my channel. चलिए बनाते हैं दाल पालक की बढ़िया सी रेसिपी। इसके लिए हम ले लेंगे तीन चौथाई कप के करीब तूर दाल और साथ ही में मैं यहाँ मसूर की दाल यूज़ कर रही हूँ एक चौथाई कप, और इसमें डालेंगे हम एक चौथाई कप के करीब ही चना दाल। तीनों दाल लीजिएगा, बहुत ही बढ़िया स्वाद आता है। सबसे पहले हम इसे वॉश करेंगे तीन से चार पानी के साथ, ताकि इसके अंदर जो धूल मिट्टी इम्प्योरिटीज़ हो वो निकल जाए। अब इस दाल को हम प्रेशर कुकर में ऐड कर लेंगे और तीन कप के करीब पानी ऐड कर लेते हैं। हल्दी और थोड़ा सा नमक ऐड कर ले स्वाद अनुसार, और इसमें डाल देंगे आधा चम्मच जीरा और इसे अब हम प्रेशर कुक करेंगे फ्रेंड्स तीन विसल के लिए मीडियम फ्लेम पर। अब ले लेंगे यहाँ पालक 200 ग्राम के करीब और इसको आप अच्छी तरह से क्लीन कर ले और वॉश कर ले। पालक हमेशा छोटी लीजिएगा, इसमें ज़्यादा स्वाद होता है, ये टिप याद रखिएगा। मैंने पालक को वॉश कर लिया है, देखिए अब मैं इसको चॉप कर लूँगी रफली रफली ही आपको चॉप करना है। और चलिए इसे ब्लांच कर लेते हैं। पानी मैंने ऑलरेडी गर्म करने रख दिया था, इसमें डाल देंगे नमक और हम ऐड कर लेंगे हमारी कटी हुई पालक। टेंशन नहीं लीजिएगा, इस पानी का भी हम यूज़ करेंगे, इसलिए पीने का पानी ही लीजिएगा और एक मिनट के लिए ही ब्लांच करिएगा। एक मिनट के बाद आप इसे निकाल लें और इमीडिएटली आपको इसे ठंडे पानी में डालना है। इसे शॉकिंग बोलते हैं फ्रेंड्स, ताकि पालक का जो कुकिंग है वो स्टॉप हो जाए और पालक का जो कलर है वो रिटेन हो जाए। देखिए कितना बढ़िया ग्रीन कलर आया है। ये टिप आप याद रखिएगा कोई भी रेसिपी के लिए। अब इसका जो एक्सेस पानी है इसे हम स्ट्रेन कर लेते हैं और चलिए आगे की प्रोसीजर स्टार्ट करते हैं। तो चॉपर ले लिया है, इसमें एक बड़ा प्याज मैं ऐड कर लूँगी रफली चॉप करके। साथ ही में हम इसमें डालेंगे अदरक, अदरक को भी हम रफली चॉप करके ले लेंगे और सात से आठ लहसुन की कलियां और दो हरी मिर्च डाल के इसे हम चॉपर में चला लेंगे। आप चाहे तो चॉप करके भी ले सकते हैं। तो यहाँ मेरा ये चॉप हो चुका है, तो ये भी रेडी है। चलिए अब इसकी कुकिंग प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। तो टू टेबलस्पून ऑयल ले लेंगे कढ़ाई में और साथ ही मैं एक चम्मच के करीब घी ऐड कर लूँगी। इसमें एक प्याज को मैंने लंबा लंबा कट कर लिया है और इसे फ्राई करेंगे। जैसे हम बिरयानी के लिए फ्राइड ऑनियन यूज़ करते हैं, बरिस्ता जिसे बोलते हैं, वही हम यहाँ बनाएंगे इसके लिए। तो एक प्याज को आप इस तरह से फ्राई कर लें और उसी तेल में हम डाल देंगे फ्रेंड्स एक चम्मच जीरा, थोड़ा सा हींग डालेंगे और इसमें डालेंगे एक तेज का पत्ता और सिनेमन स्टिक यानी दालचीनी। इसे थोड़ा सा तड़कने देंगे और जो हमने अभी चॉप किया था प्याज, अदरक, लहसुन, इसको हम इसमें ऐड करके फ्राई कर लेंगे लो फ्लेम पर, जब तक कि ये हल्का सा ब्राउन ना हो जाए। और यहाँ दाल भी एकदम परफेक्टली बॉईल हो चुकी है। देखिए क्या कलर आया है। इसे मिक्स कर लेंगे और जो पालक जिसमें ब्लांच किया था वो पानी ही हम इसमें ऐड कर लेंगे। पूरी रेसिपी में मैं यही पानी को यूज़ करने वाली हूँ। तो पालक के जो भी गुण है वो सारे मिलेंगे। अब चलिए चेक कर लेते हैं प्याज को। तो ये परफेक्टली ब्राउन हो चुके हैं। अब इसमें मैं डालूँगी फ्रेंड्स एक टमाटर चॉप करके और टमाटर को बस एक बार मिला लेंगे और सारे सूखे मसाले अब ऐड करेंगे। जैसे नमक डाल देंगे, लाल मिर्ची का पाउडर एक चम्मच डाल दे, हल्दी आधा चम्मच के करीब डाल दे, धनिया का पाउडर डेढ़ चम्मच के करीब डाल दे, एक चौथाई चम्मच के करीब गरम मसाला डाल दे। बेसिक मसाले जो हमारे घर पे होते हैं, इसे कुक करेंगे जब तक कि ऑयल इसमें से छूटने ना लगे। बाद में हम इसमें डाल देंगे पालक जो अभी हमने ब्लांच करी थी और इसे मिला लेंगे। ये देखिए पालक का कलर कितना बढ़िया आया है। बस मिलाने के बाद हमने जो दाल कुक करी है वो इसमें ऐड कर लेंगे। बहुत ही इजी ये रेसिपी है और टेस्टी इतनी, क्या बताऊँ मैं, देखते ही आपको डेफिनेटली इसको बनाने का मन करेगा। दाल ऐड कर लिया है, हल्के हल्के से मैं इसे मिक्स कर लूँगी। ये देखिए एकदम बढ़िया पानी डाल के इसकी कंसिस्टेंसी को एडजस्ट कर लेंगे और इसे अब बॉईल आने देते हैं फ्रेंड्स। बस सिर्फ एक बॉईल आने देना है मीडियम फ्लेम पर, हमें पालक ज़्यादा नहीं पकाना है, अदरवाइज़ उसका कलर चेंज हो जाएगा। जब बॉईल आ जाए तब इसमें डाल दे लेमन जूस आपके टेस्ट के अकॉर्डिंगली। साथ ही में थोड़ा सा मैं इसमें गरम मसाला ऐड कर रही हूँ, फ्रेश धनिया ऐड कर रही हूँ और इसे मिक्स कर लेंगे। 30-40 सेकेंड के लिए इसे और पका लेंगे and that's it. Easy tempting हमारी जो दाल पालक है वो बनके रेडी है। रेस्टोरेंट स्टाइल तड़का प्रिपेयर करते हैं तो घी और ऑयल ले ले, जैसे गर्म हो जाए इसमें हम डाल देंगे जीरा और डाल देंगे हम हींग थोड़ी सी और इसको तड़कने देते हैं। अब डाल देंगे लंबे कटे हुए गार्लिक, ज़रूर डालिएगा, इसे हल्के ब्राउन होने देंगे। इसके बाद हम इसमें धनिया की डंडियाँ डाल देंगे चॉप करके, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है फ्रेंड्स। और रेस्टोरेंट में जो कलर आता है ना रेड ऑयल का, वो इस वजह से आता है क्योंकि उसमें कश्मीरी लाल मिर्च डाली जाती है। गैस को ऑफ कर ले और दो लाल चिली भी ज़रूर डालें। और अब जो दाल है इसके ऊपर जो हमने ऑनियन फ्राई किए हैं वो सबसे पहले डालें और उसके ऊपर से आप ये तड़का लगा दे। इतना बढ़िया ये तड़का लगता है, टेस्ट में भी बहुत ही बढ़िया लगता है फ्रेंड्स। इसी तरह से आप इसे सर्व करें।
तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको आज की ये रेसिपी? देखते ही बनाने का मन हुआ कि नहीं और मुंह में पानी आया कि नहीं, ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। इंग्रेडिएंट भी ऐसे हैं जो हमारे घर पे मौजूद होते हैं। हम दाल तो रोज़ बनाते हैं, बट एक डिफरेंट स्टाइल में इसको बना के देखिए और डिफरेंट स्टाइल में इसे प्रेजेंट करके देखिए। हर एक फैमिली मेंबर आपको बोलेगा कि ऐसी दाल रोज़ बनाइए। इसमें सब्जी भी आ गई, दाल भी आ गई। इसे आप चावल के साथ या पराठे के साथ एंजॉय करें, दोनों के साथ परफेक्ट लगती है। ये एक वन पॉट मील मैं बोल सकती हूँ। विंटर में आप गर्मा गर्म इसको खाइए, आपको मज़ा आ जाएगा। ट्राई करते हैं तो फीडबैक देना ना भूलें। तब तक के लिए फ्रेंड्स, लाइक भी कीजिए, शेयर भी कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। Till then take care, bye bye.